गंगल का सबसे बड़ा जानवर कभी भी शेर होता इच नहीं है सबसे बड़ा जानवर कौन होता है? लंबाई में जिराफ, राइट? बड़े में शायद हाथी? सबसे फुर्तीला कौन होता है? चीता, सबसे क्लेवर कौन होता है? लेकिन शाला इन में से कोई राजा नहीं होता ना? तो ये qualities चाहिए इनैंना रूल करने के लिए. राजा कौन होता है? उसमें अऐसी कोई quality ने, ना उंचा है, ना भारी है, ना फुर्तीला है, ना कलेवर है, उसमें एक आदत है जो किसी में नहीं है उसमें एक आदा है जो किसी में नहीं है उसमें क्वालिटी है जो किसी में नहीं है इसका साले का बिलीव सिस्टम बड़ा गजब है इससे किसे ने पूछा कि तू राजा क्यों है तैमें तो कैसी कुई क्वालिटी नहीं है क्या बोलता है बोला मुझे लगता है मैराजाओ इसलिवे रहाजू है कि मैं मुझे लगता है मेराजाओ जुपflowing कि अब इस बिलीव सिस्टम से होता क्या है एक्टिट्यूंड चेंज होता है एक्षन बद जाता है, हाथी ने शेर को देखा, शेर ने हाथी को देखा, एंकाउंटर हुआ, आखों का आमना सामना हुआ, अब हाथी ताकतवर है कि शेर, कॉमन सेंस देखो, हाथी ताकतवर है, अगर वो पैर डाल दे, तो मुझे लगता नहीं, शेर कभी खड़ा हो सकता ह वो सूंड में लपेट के फैक दे, तो शेर हम से सौ फूट दूर जाए, लेकिन हाथी को ऐसा लगता ही जाए, जब दोनों आमने सामने देखते हैं, तो हाथी के दिमाग में शेर को देखते ही आता है, इटर, ये खाएगा, उसके थॉट प्रोसेस में कहा रहता है, अब श शेर ने जैसे हाथी को देखा उसके थॉट में भी आता है, लंग्च, गजेर को खा सकता हूं, तो जो जैसा सोचता है, वैसा ही, आक्ट करता है, हाथी डिफेंसिव मोड में जाता है, और शेर अटायकिग कुआ है, लेकिन हाथी क्या शेर से ताकत्वर नहीं है, तो जब आप सब लोग अगले एक साल में रूल कर सकते हो आपका attitude change हो जाएगा आपका action plan बदल जाएगा मैं दावा दे सकता हूं आपको ना ताकत चाहिए ना education चाहिए ना गोरा होना चाहिए ना अंग्रेजी चाहिए ना बड़े परिवार का आदमी चाहिए बस तुम्हारा attitude चाहिए कि I'm a winner that's it मैं आपको बता दूँ अभी announcement हो जाए कि इस बाहर लीला में 100 हाथी घुम रहे हैं तुमको टट्टू फरक नहीं पड़ेगा अभी announcement हो जाए एक share आ गया है बाहरे तुम्हारे दरवाजे बंद सौला बंद कर सो हाथी से कुछ नहीं फरक पड़ेगा तुम्हें और ठीक है क्योंकि thought process वैसा हो गया उसको लेकर तो don't be elephant be a lion ladies and gentlemen जिसको देखने के बाद सुनने के बाद लोगों के हुश फाक्ता हो जाए या